इस शहर का हरेक इलाका मेरा है सब मेरे इशारों पर चलता है तू, तेरा गैंग, मेरी चपल तक साफ करने के लायक नहीं है और तू मेरे साथ डील करेगा तेरी आवकाद ही क्या है आज मैं तेरा काम खातम कर दूँगा अरे ओ, तेरी बाते सुन रहा है तो मुझे लके जी का बच्चा समझाए यादो, तेरे भाई को खेराबाद के सिम्यल के पास काट कर चार मिनार तक गोमा था मैं क्या विगाड लिया था तूने, हाँ? जिल लाने से कुछ नहीं होता, करके दिखाना पड़ता है एक चुटकी बजाते ही, दुझे ऐसी मौत दूँगा की तरी आने वाली पुष्टे भी कापेंगी अरे हो तौफिक, मुंबई में आने वाली गंस के डेलिंग मेरी है लोकेशन शेर करता हूँ, जो उखाड सकता है उखाड लेना एई, ऐसा सोचना भी माद, नहीं तो तबाह कर दूँगा जगडा मत करो, एक डेलिंग करते हैं, दोनों तरब से एक फाइट करवाते हैं अपना एक आदमी और तुम्हारा एक आदमी, जो भी जीतेगा, डेल उसकी होगे, फाइनल अब अपने अपने गेंग से एक एक आदमी को भेजो अफजाल एई, शिवाजी एई कि ओपनों खर दुब कर दिड़्स, खब कर दिए। कि अझा बर बार कि अगा खश्चित पार दुट है अग्सानग丁ख अब अब जोग्ज़ टोग मार अबसल मार अप्षाल ठाइव हुआ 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 उठlier लाह न हुआ अबसाल, बारुजे! जिल! गेम तो अभी स्टार्ट हुआ है, इधर देख अज़ कर देख एई, येशपकर! मेरी पूरी इजट चली गई कि वह खुट अएव ऑग वाएखभण को अजएखभण को अजएवद को अजएव पीजएव को अजएव कि वह बुट एक शंकार शबाद नहीं यह एसे मार क्यों खा रहा है जैसा मैंने तैय किया था मेरा आपनी जीता है तौफेक देख लिया ना मेरे गैंग के एक आपनी का भी तुम कुछ नहीं कर पाए इसलिए अपना मुँ बन रखना जल्दी तेरा काम खत्म करूँगा मैं समझ गया ना इतना तो तू जान ले शहर तेरे हाथों के नीचे नहीं मेरी आखों के सामने रहता है याद रखना तेरे साथ तेरे गैंग का भी नाम और निशान मिटा दूँगा वो दिन भी आएगा याद रखना अबे ओ उबले हुए अंडे तूने मुझे क्या हलवा समझ रखा है कौन रहेगा और कौन जाएगा ये टाइम तै करेगा मेटिंग इस ओवर एए चल ए तौफेक चल जा निकाल नया एंटर हुआ है ना गैंग में तूझे तो मैं बात में देखूंगा शबाश तेरा ये डम तेरा कांफिडेंस अच्छा लगा मुझे मेरे गैंग को तेरे जैसा ही बंदा चाहिए मेरी गैंग जॉइन करेगा क्या वैसे तेरा नाम क्या है अमिताब बच्चन अमिताब बच्चन देखकर तो लग रहा है कि सेंटरल जेल से भाग के आया है क्या बात है देखने से भले ही निकम्मा लग रहा हूँ लेकिन तूने बिल्कुल सही पहचाना ड्रेस से पता चल रहा है ना कि मैं कितना बड़ा लफंगा हूँ अब तक तो मैंने आधी ताकत इस्तिमाल किया और तेरे भाई ने मुझे अपनी गैंग में जॉइन कर लिया वो शंकर यादो को खतम कर दूँगा मैं भाई शंकर यादो जिस डिलिंग की बात करा ना वो कल नहीं आज ही होने वाली है अच्छा वाह तू कैसे जानता है भाई, ट्रेस कुछ गरबर हुई तो भाई भी दिखाएंगे हाँ, मुझे बज जॉइन होने की देरी है जॉइन हो गया न, तो सब काम कर दूँगा और उसका रिजल्ट भी दिखाऊंगा तेरे उपर पूरा भरोसा है मुझे आपे देखाना मैंने तेरा दम शाबाश तू ही करेगा यह तुम्हारे साथ मेरी फ़र्ज टील है अगर काम ठीक से हुआ तो सारी टील तुम्हारे साथ माल चला जाए, पैसा चला जाए, कोई फिक्र नहीं लेकिन अगर विश्वास चला गया तो तुम सब की जान भी जाएगी यह बच्चे के खिलाओने छोड़ो इससे लेटेस्ट मेरे पास में बोलो तो तुम सब को एक गिफ्ट भिजवा दो सब एंजॉय करना है एए, अटा सामने से अटा एक बार हमसे डीलिंग करके देखो हम क्या हैं पता चल जाएगा तुमारे और तौफिक के बीच में जगड़ा मैं अच्छे से जानता हूँ हर बार तुम ही जीत रहे हो इसलिए मैं तुमारे साथ डील करने आया हूँ हमारे इस शहर में गन का कल्चर शुरू होना चाहिए वो भी कि मेरे हाथों से है वो इनफॉर्मर है उसके शर्ट में देखो कैमरा नजर आएगा तो तुने मार क्यों दिया हम फिर से मिलेंगा खुदा हाफिस बेटी हाँ आ रही हो अब्बू अफिस जाने से पहले तौफीक साथ से मिलकर जाओ हाँ अब्बू लेकिन एड्रिस मुझे नहीं पता आप बताओगे तो मैं मिलके आ जाओंगी तुम जो भी चाहती हो वो तौफीक खान को बताओ हैदराबाद में हमारे लोगों की सिर्फ वही मदद करेंगे मैं कैसे उनको बताओं आपा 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 आप जो भी कहना चाहती है वो सीधे सीधे कह दीजे अब्बू आप एड्रिस बताइए और आप लिख लीजे भीटी उसका एड्रिस नोट कर लो आसिफ नगर 1-60 130 by 2 घर का नमबर 13 टाइप कर लिया हो तो वहाँ क्या कहना है वो मैं बताती हूँ मैं साथ महीने से एक आफिस में काम कर रही हूँ वो लोग तीन महीने से मुझे सैलरी नहीं दे रहे हैं इतना कहने से वो समझ जाएंगे मेरी बात सुन लो बिटा उनका एड्रिस पूरा लिख लिया ना पहले जाकर उनसे मिलो ठीक है अब्बू मैं मिलकर आती हूँ मुझे तुम से एक बात पुछनी थी तुम जेल क्यों गए मेरी पुरानी जिन्दे की जानना छड़ो और ये बता तौफिक और यादों के बीच क्या जगडा है फिल्म की तरह ये लोग अच्छे फ्रेंड्स थे इसके बाद इनके बीच कोई जगडा हुआ कि इतना भी फिल्मे नहीं है दुनों पहले से ही एक दूसरे के दुश्मन थे एक बार उस यादों ने अपने तौफिक भाई के छोटे भाई का सर काटके चार मिनार तक टहलते हुए गया था तब ही तौफिक भाई ने उसे मारने का प्लान कर लिया था लेकिन कुछ भी नहीं हो पाया वो यादों का कुछ भी नहीं बिगाड पाए मैं आ गया हूँ ना वो यादों मर गया समझो एक्स्क्यूज मी आप मुझे ज़रा ये एड्रिस बताएंगे प्लीज अरे मिता बच्चन वो किसी और का एड्रिस नहीं बल्कि तौफिक भाई का एड्रिस पूछ रही थी चलो ना सलाम वालेकुम भाई वालेकुम असलाम आओ बेटी कैसे आना हुआ ओफिस में कोई प्रॉब्लम है क्या जॉब ठीक से चल रहा है ना या किसी ने तुम्हें परिशान किया है बोलो नहीं भाई वो बात नहीं है तो मैं पैसे चाहिए क्या नहीं भाई मुझे ऑफिस से तीन महिने से सैलरी नहीं मिले मांगने पर मुझसे बहुत रूट बीहेव किया और कहा जिसको बोलना है बोलो क्या करूं समझ नहीं आया इसलिए आपके पास आ गई एसलिम जा कर उसके हाथ पैर तोड़कर आप भाई भाई मैं जाओं क्या भाई मैं बताओंगा कि मैं क्या चीज हूँ नहीं लोगों को भी मौका दे दो ना भाई या प्लीज ठीक है ओके भाई मैं चलते हूँ खुदा हाफिस आपका नाम क्या है बताना ज़रूरी है चुपचप काम करो काम करने के लिए नाम एड्रेस और फोन नंबर ये सब पता ही होना चाहिए ना क्या कहती हो ज़रूरत नहीं बाद में बताओंगी ठीक है करदी दो दो ज़रूर सुपपटनर है बता ही है बता ही है अग्रेस और बता है में बता है यहां क्यों रुख गए? सबको सैलरी मिल गई है सिर्फ मुझे ही नहीं मिली है सिर्फ तुम्हारी नहीं थी मुझे इसमें कोई तो गडबर लग रही है ठीक है एक काम करते हैं अभी तुम जाओ अपना फोन और रखना वहां जो भी हो रहा है वह मैं पता लगाता हूं उसके बाद एंट्रे कब करनी ह मैं डिसाइड करूँगा मैं जाओ जब से देखा है मैंने तुझी को चिक चलम चिक चलम चिक चलम चिक चलम चिक चलम चलम यह रात है वो रात थी वाह यह गाना सुनते ही मेरे शरीर का हरंग डांस करने लगता है क्या मस्द गाना लगता है यार बार-बार यही गाना सुनने को मन करता है छे यार इतनी उमर हो चुकी है मेरी लेकिन अंदर की इक्छाएं बिलकुर मरने का नाम नहीं ले रही असल में जब मेरा इस उमर में यह हाल है तो तुम्हारी हालत कैसी होगी एक बार देखने का मन कर रहा है दिखाओगी क्या एक बार दिखादो ना फ्लीज वाट? एक्सप्रेशन एक्सप्रेशन की बात कर रहा हूं मैं आने को मना की थी ना फिर कियों आई हो sir sir please give my three month salary then I'll go तुम चली जाओगी चली जाओगी ऐसा तुम बार बार कहती रहोगी और मैं आओ, आओ, कहता ही रहूंगा आजाओ मेरे पास, आजाओ मेरे पास बेबी, आजाओ ना, अब आभी जाओ ना कहां बुलाए मैंने समझ गई ना समझत गई होगी देखो बेबी, तुम जितना मेरे पास आओगी तुम्हारे पैसे उतना ही तुम्हारे पास आएंगे तुम जितना मुझसे दूर जाओगी तुम्हारे पैसे उतने ही दूर जाएंगे अब सब तुम्हारे हाथों में है मेरे हाथों में रख तो बेबी रख भी दो न सर मैं आपके इंटेंशन्स अच्छे से जानती हूँ लेकिन आप जैसा सोच रहे हैं मैं वैसी लड़की नहीं हूँ सर मेरे घर पर बहुत प्रॉब्लम से प्लीज ट्राइट टू अंडरस्टैन सर प्लीज मेरे पैसे दे दीजिए अगर पैसे चाहिए तो तुम जानती हो कि तुम्हें क्या करना है बेबी मैं एक मिडल क्लास फैमिली से हूँ सर प्लीज देखो बेबी तुम्हारे घर में प्रॉब्लम है और इधर मेरे शरीर में प्रॉब्लम है तुम्हें जिस तरह मनी चाहिए उस तरह मुझे हनी चाहिए मेरा हनी तुमारे पास ही है आओ दे दो मुझे हनी आओ दे दो आ रहा हूँ बचके रहना रे बबा बचके रहना रे बचके रहना रे बबा बेबी अब आ जाओ ना मैं आ गया सर तू कौन है बे तुझे अंदर किस ने आने दिया अरे तुम नहीं तो बोला ना आ जाओ देने के लिए आया हूँ क्या लेना पसंद करोगे तू क्या देगा बे तेरे पास है ही क्या तो ये सब तेरा स्क्रीन प्ले है अब देख तेरे स्क्रीन प्ले का कैसा डिरेक्शन करता हूँ मैं एह मेरा बैक्ग्राउंड क्या है तुझे पता भी है RGB को रक्त चरित्र की स्टोरी देने वाला मैं ही हूँ टाइटल उसने रख लिया मेरा खांदान किसी का रख निकालने से पहले जरा भी नहीं सोचता भाई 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 मुझे पाफ कर दो भाई भाई मुझे अपनी मां की यादारी भाई भाई आपका इसना बड़ा होगा मैंने बिल्कुल भी नहीं सोच जाता भाई ये क्या है बे असल में इंसान ही है न तू ऐसा लग रहा है अभी अभी जन्मा है तू इसके एंडिंग पता नहीं कहां तक होगी सिस्टर मैसेज चेक कर लो सिस्टर अल्रेड़ी इंट्रेस्ट के साथ आपको मनी ट्रांसफर कर दिया है मेरे शरीड में बहुत प्रॉबलम है सिस्टर जादा प्रेशर करोगी तो लगता है शुगर भी बढ़ जाएगा आपके पास तो बहुत काम होगा ना सिगनल भी दे रही है ना सर तो अपना काम करो ना सर आप जाओ ना यहां से सर तू तेरा डमी आउजार तेरी डमी स्टोरी दुबारा ऐसी हरकत की ना तो कौन सा आउजार तोड़ूंगा यह तो खोदी समझ ले चलता हूँ अभे बस बस यही फर्स फ्लोर अरे आईये ना अब्बू और आपा से मिलाते हो बेटी कौन है यह अब्बू तौफिक भाई ने इन्हे ही मेरी हेल्प के लिए भेजा है इन्होंने मेरी हेल्प की और तीन महिने की सेलरी भी दिलवा दी बहुत बहुत शुक्रिया बेटा अल्ला तुम पर रह्म करेगा तुम्हारा नाम क्या है अमिताब बच्चन वाव अच्छा नाम है पूरी दुनिया इस नाम को जानती है अरे आप लोग खड़े खड़े बाते कर रहे हैं आप बैठिये मैं चाहे लेकर आते हूँ अरे रने दिशिये आपका प्यार ही काफी है अगली बार आओंगा तो खाना खाकरी जाओंगा बहुत ही अच्छा लड़का है अमिताब बच्चन है वो इस विकेंड दुबाई जाना होगा टिकट बुक करके रखो और अगर कोई भी फोन करें तो बोलना हेल्थ प्राब्लम है सर एक टिकट या दो टिकट तो मैंने दो के लिए कहा गया सर सर थोड़ा वो कुछ पर्सनल है सर सौरी सर मैं बाद में आता हूँ कोई बात नहीं कोई बात नहीं आप बैठी है सर वो अपनी हिरोईन आई है ना उसी के बारे में उसने फोन किया है कि वो खाली है उसे मिला कर दो टिकट करा दू क्या अच्छा ये बात है बात तो सही है करेक्ट है आँ सर कर दो दूबारा अगर फिल मीट हुई ना तो उसके साथ तेरी फोटो की जवा दूगा तो बोलिए कमिश्ण जी लगता है आज केल पुलिस वालों में देश भक्ती बढ़ गई है कहीं आप मेरे राज से परदा उठा के मुझे जेल के अंदर पहुचाने का सोच रहे हो क्या इस पार डिपार्टमेंट बहुत कठोर रास्ता अपना रहा है खलती करने वाले और उनका सपूर्ट करने वाले कोई भी हो उन्हें कानून के साब से चलना होगा अरे वाह परवचन सुने हुए बहुत दिन हो गए थे हालतु भलतु बाते इतनी सुन चुका था कि अच्छी बाते कानों में जाही नहीं रही थी मेरी बात सुनिये आपको मुझे और जनता सबको पता है कि आज कलके ने तक कैसे रहते हैं क्या खाते हैं जनता देख के भी अंदेखा कर देती है फिर आपको क्या पढ़ी है सायर ये सब कोई छोड़ दीजिये और सुकून से रहिए सायर और अगर कुछ चाहिए तो मुझे बताईए समझ में आगए सार बाटा इम सॉरी मैं जानता हूँ आप मेरी मदद नहीं करेंगे आप किसी छोटे मोटे इंसान को अंदर डालके अपना पैसा बना लेंगे लेकिन मेरी हेल्प करने वालों में से दो लोग है उनसे पंगा मत लीजिये का सॉरी सर भले अपने ना ट्रांसफर कर दें लेकिन आम मैं किसी को छोड़ने वाला तो बिलकुल नहीं मैंने जो बोला वो आपको शाय सामन में आ गया हूँ मैं जानता हूँ सर आप बहुत सिंसिर है आप किसी के काम नहीं आएंगे क्या लोगों को पता नहीं है कि मैं लफंगा हूँ फिर भी लोग मुझे वोट देते हैं और मैं हर बार जीतता हूँ क्योंकि दूसरा ओप्शन ही नहीं है सर ओपोजीशन में दस लोग है लेकिन सब के सब लफंगे है अब ऐसे मैं किसी एक को तो चुनना है इसलिए मुझ भले इंसान को चुन लेते है सर यहाँ पे चंता ही भगवान है वही हमें जीताती है जीतने के बाद भले ही उन्हें भूल जाओ लेकिन फिर भी वो जीताती है सर हर अवतार के मौके पर भगवान ने राक्षसों का अंत ही किया है सर एनिवे ठैंक्यू चलता हूँ मैं यह किसी के आगे जुकने वाला नहीं है कमिशनर बहुत ही स्ट्रिक्ट है होम मिनिस्टर ने बताया नो आरेस्ट सीधे एनकाउंटर करता है अपने सारे लोगों को इन्फॉर्म करो मैसेज फॉर्वर्ड करो सब को अलर्ट रहने के लिए बोलो नए लोगों पर भरोसा करके कोई काम मत देना अपने पुराने गैंक के कुछ लड़के बाहर चले गए हैं उन लोगों पर नजर रखो ठीक है वो कितना भी स्ट्रिक्ट क्यों नहों वीकनेस तो जरूर होगी मौके का इंसार करते हैं उसकी जरूरत नहीं है सीधे होम मिनिस्टर के यहां से कॉल आया है समझ में नहीं आया क्या इस सिच्वेशन में छोटा गेम खेलते हैं प्लान के हिसाब से पूरे यादव गैंक को उपर भेज देते हैं अपने लोगों के जरिये नहीं दूसरे लोगों के जरिये फिर शक की सुई उस यादव की तरफ घूम जाएगी वो कमिशनर यादव को ही उठा लेगा इस समिताब बच्चन का क्या करेंगे भाई यादव को मारने के लिए बोला लेकिन उसने कुछ नहीं किया अरे उसको बाद में देख लेंगे जो मैंने तुम्हें लिस्ट दी है उसका काम पहले देखो समझा ठीक है भाई अरे हाँ ठीक है ठीक है तुम टेंशन मतलो जल्दी आ जाओंगा हाँ सर शहर में हुए सभी आठ मंडर और उससे काम पहले है संबंधितों की फाइल है सर जितने भी लोग मरे हैं सभी तौफिक गयंके है सर और उन्हें मारने वाले बिहार गयंके है इसा शक है इंक्वाइरी की सारी डिटेल्स इस फाइल में है सर एक बार आप इसे देख लेगे इस फाइल की क्या जबत है मरने वाली आम जंता तो नहीं थी ना बहुत बार जेज जाने के बाद फिर से मर्डर और बलातकार करने वाले बदमाश हैं मरने दो इनको वापस में लड़कर मरेंगे तो हमारे लिए भी अच्छा है और देश के लिए भी अच्छा है सर प्रेस वाले पूछ रहे हैं अब उन्हें क्या जबाब दे सर ये प्रेस वाले जो हैं मासूम लोगों के मरने पर सवाल नहीं उठाते हैं लेकिन जब धर्ती के बोज मरते हैं ना तब माइक पकड़ के हमला बोल देते हैं बात वो नहीं सर जो चाहे बता दो बोल दो कि हम लोग इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं बाद में बताएंगे सर बाकी के गेंग का क्या करना है सर पकड़े जाएंगे क्योंकि भूखा शेर तो अभी अंटर हुआ है भूख मिटने तक पीछा करना नहीं छोड़ेगा एनिवेस्ट तुम जाओ यस्तो कर दो है यह यह यहाद है यह याद अप शंकर यादाओ, नाइस गेम प्लान हमारा और फल तुमारा उपर से अंजान बन कर भाई को इक गन दिखा रहे हो न वाह, क्या गेम खेला है शंकर यादाओ ये क्या बकरा है तू हाँ भाई, मरने वले आठ लोग थे सारे अपने ही लोग थे मारा भी हम लोगों नहीं और मरे भी हमारे ही लोग और उसका प्लान करने वले भी तो आप ही हो न भाई ये क्या बकवास है भाई, यहाँ पर बकरा भी हमारा और बिरियानी भी हमारी लेकिन खाने वाला है अकिला शंकर यादाओ दौफीक के गैंग में नए आया था तब मैंने इसे हलके में ले लिया बहुत दिमाग है इसके पास इतना सब बता दिया ना क्लाइमेक्स भी बता दे भाई, वो तुमने जो प्लान बनाया था ना वो लीक हो गया तुमारे सामने जो खड़ा है उसने बहुत अच्छी चल चली तुमने जिनको मारने के लिए फोटो भीजी थी उनकी फोटो बदल कर हमारे ही लोगों की फोटो दे दी तो मारने वालोंने किसे मारने जा रहे हैं वो नहीं देखा अब हम लोग करेंगे और तुम लोग सिर्फ देखते रहोगे असल मैं तुम भले ही सोच सकते हो कि एकल तुमने शुरू किया था लेकिन ये खेल शुरू करने वाला भी मैं और खतम करने वाला भी मैं एक एक करके नहीं करूँगा, बलकि एक ही बार में सब को चलाकर फसम कर दूगा यादा हूँ ये बच्चों वाली प्लानिंग बच्पन में कच्छा पहनके बहुत करता था कर ले, जितना प्लान करना है कर, तेरा प्लान मेरा कैसे बनेगा, मुझे बस इस पर ध्यान देना है मैं भी यही चाहता हूँ, तुझे समझ में नहीं आएगा कि खेल कौन सा है, कौन बैटिंग कर रहा है और कौन बॉलिंग कर रहा है एक अच्छा खेल कैसे खेलते हैं वो मैं तुझे सिखाऊंगा शबाश यादव तेरी आँखों में डर दिखाई दे रहा है और मुझे एकदम क्लियर दिखाई दे रहा है अरे मिता बच्चन ग्राउंड में मिलते हैं बैटिंग किसकी और बॉलिंग किसकी वहीं तै करेंगे जा बेट जा शबाश शबाश ऐसे काम नहीं चलेगा अटलीस्ट कुस्तो करना पड़ेगा अगर ऐसा ही चलता रहा तो पार्टी डूप जाएगी और तुम लोग क्या कर रहे हों तुम सबकी आखे बंद हो गई है जन्ता तुम्हें वोट नहीं देगी न तो तुम्हारी आखे खुल जाएगी एक बात तो सच है आप जन्ता पूरी तरह से जागरुख हो चुकी है धर्म और जाते के नाम पर वोट पाने वालों को आप जन्ता बिलकुल भी वोट देने के लिए तैयार नहीं है समझ गए तो पिझा जो भषक भाई को भाई ह सेैय dal hag, आनबे जाए के लिए है अच्छा भलकुल्टिन के दाधि校 मुझे मिखार। हए मिठाए नहीं कियों हो हो इतना खुश्मत हो ये तुम्हारे लिए नहीं भाईय के के लिए है अच्छा हेल्प की मैंने और स्वीट्स भाइया के लिए मेरे लिए कुछ नहीं घर में तुम्हारे और मेरे अलावा और दूसरा कोई भी नहीं है इतनी इंफॉर्मेशन काफी है ना या कुछ और चाहिए जरुरत नहीं मैं बाद में आती हूं अरे बार-बार किय तुम लड़कियां कुछ भी सीधे सीधे क्यों नहीं करती है तुम लड़के भी तो सीधे सीधे नहीं पूछते हम तो सीधे सीधे ही पूछता है पर तुम नजर अंदास करती हो भले हम नजर अंदास करते लेकिन हमारी हरकते साफ साफ बताती है पर तुम ही नहीं समझ पाते हो अरे वो हरकते समझ कर ही तो हम लोग हाथ थाम लेते हैं बाई अब तो रमजान आने वादे हैं अरे इस बार रमजान को पूरे शहर में धूम धाम से करेंगे भाई सलाम वालेकुम भाई वालेकुम असलाम तुम आगए मतलम मेरे पुराने दिन वापस बहुत खुशी हो रही है मुझे आप खुश नहीं है भाई मुझे पता है वो शंकर यादव आजकल आपको बहुत जादा परेशान कर रहा है उससे बिल्कुल मत छोड़ना भाई आपके छोटे भाई का सरकाट के चार मिनार तक हुमाया गया उसको छोड़ेंगे नहीं भाई आए आज से हमारे अच्छे दिन शुरू हो गए भाई तू कोने भे भाई की गैंग में नहीं है क्या अमिता बच्चन अपना ही आदमी है वो शंकर यादव को मारने का प्लान बना रहा है कुछ दिन पहले धम की दी थी अपना ये हिम्मत वाला बहुत दिन से मैं जेल में था न थोड़ा इंज्वाय कर रहे हैं अमारे गैंग का यही तो सिस्टम है जिस भी गर में गयर रेप करके इंज्वाय किया और मडर कर दिया किसी को भी अपना शिकार बना लिया या खुदा सलाम वालेकुम भाई वालेकुम असलाम भाई जेल से आया हुआ हमारा गैंग एक घंटे के अंदर आपके सामने होगा भाई हाई रमजान के दिन हमारे पुराने लोग रिलीज हुए है अब इस बार तो शहर में आपको मारने वाला कोई मर्द है ही नहीं आप समझो शंकर यादों का काम तमाम वालेकुम आसलाम आस्सालाम आसलाम आसलाम आपक्री कि आसलाम यह अरे नहीं नहीं होगा अरे नहीं नहीं होगा अरे क्या करोगा चिरा बहुछ तेर्टा गाले यह तुम्य नहीं होगा। अधिलाया यह जाके सिक्रेट लेकर आदाओ ना जाके सिक्रेटाओ नाके सिक्कानल जो साणल है हुव हुआ protagon two तटा तो हुषists आएיל आए अएल आएल मुन कलो एप फसा WAK आएज ी जए अप्राइब! हुण glamorous याह हाई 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 लोह एक हाई हा हाई जेल से पुराना गैंग छूट चुका है अब आपको कोई नहीं रोख सकता भाई ऊछ शंकर को मार डा लेंगे तौफिक भाई जिंदा भाई तौफिक भाई जिंदा भाई तुपिक भाई सिंदा भाई तुपिक भाई तुपिक भाई तुपिक भाई अब तुपिक हाई अब सिर्फ मैं ही रहूगा शंकर यादव का खेल खताम को सोनरे वाबर बार जाके उसको कि इलाके में आके मेरे यी आदमी को मारता है जारा तो दिखा कौन है देखना चाहता है देखकर सह पाएगा क्या, दम है क्या तुझ में देखने का, फिर भी तुझे देखना ही पड़ेगा, चल देख अमिदा बच्चन, तू है अमिदा बच्चन नहीं बै, मैं कौन हूँ तू जानता है, जानता भी है मैंने जेल से छूटे हुए अपने गैंग को देख ले मेरा अगला टर्गेट कौन है बता हूँ क्या, सुनना चाहता है, सुन गंजा सप्लायर अमर देव का रामदास, बच्चों को किड़ने वाला हकीम पेट का सलीम खान, लड़कियों को होटल में बेचने वाला सनद नंकर का दद्दू मलेश, ब्याज वसूलने वाला कादर भाई, जाली नोट प्रिंट करने वाला हकीम पेट का यादव, समीन कब अभिशेग नहीं किया ना तो, मेरा नाम भी देवराज नहीं इतने दिनों तक हसी मजाख से तुम्हारे साथ रहती थी, मैं तो हसी खुशी तुम्हारे साथ अपनी पूरी जिंदेगी बिताने के बारे में सोच रही थी, लेकिन अब तो तुम्हें देखने से भी डर लग रहा है, अब तक मैंने तुमसे कुछ भी नहीं पूछा, पर अब आगे क्या करने वाले हो, और उन लोगों को क्यों मारा, मैंने तुमसे प् भले ही रह सकती हो, लेकिन मैं भाई को छोड़कर एक पल भी नहीं जी सकता, मानता हूं कि तुम भाई को पसंद करती हो, उनसे शादी भी करना चाहती हो, लेकिन भाई के बारे में जान लो, मैं सब कुछ बताऊंगा, नहीं मान, इसने जो पूछा उसमें गलत क्या है पूछने कहा किसे नहीं तो किसे होगा भाई, हमारा भाई कितना खुश रहा करता था पता है, मा, बाप, भाई, बहन, सब लोग थे, घर में बहुत रौनक थी, सब बहुत खुश रहा करते थे, सामने वाली की तकलिप को अपनी तकलिप समझते थे आपके साथ रिष्टा जोड़ना हमारी खुश्चन से भी यह मोजा थांक यू बेटा तुम्हें हमारी बेटी पसंद आई ना आपकी बेटी मुझे बहुत पसंद है पर पता नहीं उसे मैं पसंद हुई या नहीं एक बार भी नज़र उठाकर इन्होंने मुझे नहीं देखा लेकिन मुझे असा लगता है मैंने इने पहले भी कहीं देखाया देखने की जरूरती नहीं है हमने उस दिन बस्टॉप पर पहले ही सब कुछ देख लिया उस दिन रोट पर मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है उस दिन बस्टॉप पर हमने एक प्रैक्टिकल किया था इस मोहन की शकल देखकर आपको कुछ याद आ रहा है जरा ध्यान से देखिए हलो कहां पर हो तुम मेरी गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो गया है मैं तुम्हें वाट्सप लोकेशन शेर कर रहा हूँ जल्दी आ जाओ अच्छा मैं फोन रखता हूँ ठीक है समझ गया ना बाई समझ में आ गया ना जब तक हमें आउट्पूट नहीं मिलता ना तुझे अच्छी एक्टिंग करनी पड़ेगी जब देखोगे ना भाई तो मेरी एक्टिंग को आसकर देने का अमन करेगा इसे ही ओवर एक्शन क सूपर लग रही हो नंबर दोगी क्या राग को वीडियो कॉल करेंगे दिधी एक्टिंग एक्टिंग मेरा साथ दो ना नहीं दोगी तो मैं केजी एक मूवी की टिकट लिकर आता हूँ चलोगी ना छे इडियाट च्यों नहीं चाहिए क्या तो फिर किसी पार्क में चले क् कोई होटल बुक करूं क्या अरे कुछ तो बोलो ना मैं रुक नहीं पा रहा हूं एय तुझे शर्म है की नहीं यह तुरी बेटी जैसी है पबलिक प्लेस में च्टखानी करता है तेरी तो लड़की च जिड़ेगा शर जर सर वस ऐसे ही जान मुझकर कर रहा हूं तो जान मुझकर कर रहा है मुझे पता है समझा जुट बोलते हैं जुट बोलेगा आधरी प्रिमट की चिरुटबポ तेरे जैसे ही लफंगे के लिए हमारी टीम इस शाहर में काम कर रही है इसा है क्या है सबज़ गया है अब तो मुझे निकलना होगा बालो याद आगिया ना है उस दिन बस्टॉप पे लड़की तुम ही छड़ रहे थे ना मैं बताता हूंँ घर में मेरे करेक्टर का पथा कैसे चलेगा इसलिए इन्होंने प्लैन किया जिससे मेरे करेक्टर का पता लगा सकें सही ए इसलिए मैं जरा जीजु से बात करना चाहता हूं जीजू, मेरी दीदी की बारे में इक बात बता नहीं है आपको कभी गुस्सा आ जाए और मेरी दीदी को डाटने का मन करे तो मन चाही बढ़ास निकाल ले ना जब मारने का मन करे न, तो जानवरों की तरह मारना भी मेरा बदला आपको ही लेना है जीजू जीजू, ये घर से कब बाहर निकले हम बस इसी की रहा देखने है जीजू अब बहने इसलिए सैन कर रहा हूँ लेकिन इसका ओर एक्शन बिल्कुल भी सानवी जाता है जीजू जीजू, आपको कभी दारू पिने का मन करे न, तो मुझे बता देना मैं लेकर आओगा, जितना चाहे पी लेना आपको गुस्सा दिलाने वाला कोई भी काम इसने किया न, तो बेरहमी से इसका गला पकड़ कर बाहर निकल देना भले ही बारिश का ही मौसम क्यों न आओ, डांटने और मारने में बिल्कुल भी कॉंप्रोमाइज मत करना जीजू आपसे कभी कोई कुछ भी नहीं कहेगा जीजू, लेकिन जब मेरी दीदी के साथ आप ये सब करोगे तब एक बार हमारी शकल ज़रूर याद कर ले ना पापा, मेरी माँ और मैं हमारी दीदी के साथ कुछ भी हुआ तो हम सब जीते जिम मर जाएंगे जीजू उसके साथ बहले कुछ भी हो जाए, हम ये सह नहीं पाएंगे, जीजू कोई जी नहीं पाएगा कि वह हम सब की चाहन है जीजो तुम्हारे प्यार के बारे में कहने के लिए मेरे पास कोई शब्द नहीं है कि अजय के बारे में कि अजय के लिए नहीं है माँ, पापा, दीदी के लिए एक लव लेटर आया है प्रिया, जब से मैंने तुम्हें देखा है, मेरी तो नीन दूड गई है और जब भी मैं रात को अपनी आँखे बंग करता हूँ ना तो सपने में बस तुम्हारा ही रूप दिखाई देता है इसलिए मैं ज्यादा सो नहीं पा रहा हूँ सूपर लिखा है, पुईट्री अधुत है सौ में से एक सो पांच माग दूँगा कह देना लड़के को पता है मैं तुम्हारे लिए कितना पागल हूँ सच मैं मैं पागल हूँ कहकर मेंटल हॉस्पिटल में चार बार भरती हो चुका हूँ तुम्हारी मुस्कुराहट देखने के बाद असल में जिन्देगी सौ साल की होती है बलकि हजार साल होनी चाहिए तो अच्छा लगता सच में बहुत अच्छा लग रहा है मुझे और आखिर में एक बार नहीं लाको बार कह रहा हूँ आई लव यू, आई लव यू, आई लव यू एक और लव लेटर super, I am impressed मुझे, आई लव यू, इले जा दे आई हेलो रोमियो, अरे डर क्यों रहा है, कल तुने जो लव लेटर लिखा वो पढ़ा मैंने, सुप पॉब है, बहुत बढ़िया लिखा है, हमारे घर में सभी को बहुत पसंद आया, आजा कॉफी पीते पे दे बात करते हैं, आजा न, ऐसे और कितने दिन लव लेटर लिखीगा मैं अपनी बहन से ही परीशे कर रहता हूं, मेरी बहन को तुम जे से लड़के बहुत पसंद आते हैं, ठीक है, प्यार करने वालों को कभी डरना नहीं चाहिए, मा, पापा, कौन आया है, देखो तो सही, कौन है ये लड़का, अरे वही, कल जिसने बहन को लव लेटर लिख चूगया, आओ बैठो, क्या करते हो विटा, तुम्हारे माता पीता क्या करते हैं, सब अभी पूछ लोगी क्या, पहले कौफी तो पीने दो, लो ना, इसकी चाहो मत पियो विटा, यो यार, पियो, पियो, माता पिता क्या करते हैं, मेरी माँ हाउस वाइफ है, और मेरे पा ज्यादा से ज्यादा तुम्हारी उम्र 19 साल होगी इस उम्र में प्यार करना गलत नहीं है पर वो बड़ी गलती नहीं बननी चाहिए वरना वो जिन्दगी बरबाद कर दीती है एक बार इस बारे में सोचो अगर तुम सही उम्र में प्यार करोगे तो मैं मना नहीं करूँगा पर मेरी बेटी की उम्र 23 साल है और तुम्हारी 19 साल है कितना मासूम प्यार है तुम्हारा मैं ये नहीं कह रहा कि तुम्हारा प्यार गलत है लेकिन ये सच्चा प्यार होने की उम्र तो बिल्कुल नहीं है जल्दबाजी में आकर बहुत कुछ गलत हो गया है ये सब ही जानते हैं तुम्हें अपनी जिन्दगी को ऐसे बरबाद नहीं करना चाहिए और तुम कह रहे हो कि अपने माता पिता की एकलौते बेटे हो उन लोगों को तुम से कितनी उम्मीदे होंगी देखो बेटा माता पिता अपने बच्चों पर कितना प्यार बरसाते हैं ये तुम नहीं समझोगे सौरी अंकल गलती हो गई मुझे माफ़ कर देखो उठो उठो तुमने कुछ भी गलत नहीं किया है हमारी बेटी की शादी तै हो गई एक हफते बाद शादी है कुछ गलत करने से पहले अपने माता पिता का चेहरा जरूर याद कर ले ना रो मत बेटा तुम भी मेरे बेटे जैसे ही हो तुमने कुछ गलत थोड़ी किया मेरे बेटे को देखो लब लेटर तक लिखना नहीं आता है वुषी इसकी तरह लव लेटर लिखना थो बिल्कुल भी नहीं आता है हम जानते है तू मेरी पूरी फैमिली को भागया है अरे अरे क्या हुआ भाईया उठीए उठीए अरे अरे बहुत खून बहे रहा है चलिए अंदर चलिए मेरे साथ संहलके मा पापा मा अरे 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 इसका तो बहुत खूंगा रहा है जल्दी जाकर कॉटन लेकर रहा है जल्दी अरे भाईया बहुत दर्द हो रहा है ना पहले चोट पर यह लगाओ बिटा लगाओ भाईया थोड़ा सजलेगा ठीक है ना कंट्रोल कीजेगा जल्दी से एंबुलेंस को फोन कर दो इससे बहुत चूट लगी है जल्दी से एंबुलेंस को इससे एंबुलेंस को इससे एंबुलेंस किया कर रहा है चोट मेरी वेटी को चोट अव्ड़ों तेरी दू हुआ है रुंजड़ मादी दली आँज़ मादी दली आँज़ पॉस्त निल्वाद पॉस्त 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 और दो, विक गॉआ! कर दो… एए, शौन नहीं! उरत को मिल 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 मिल? वो बकॉक डिराटा थालागी मिल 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 मिल्und! मेने मेंडी कo छॉड़ो क्या करने नहुत छोड़ो भी करने शोड़ो के शोड़ो छोड़ो कर दो में पुछे प्लीज कर दो मेरी पेटी को कर दो में पकार कर दो कर दो हेलो टाइम आउट के अब भी रऊइनांगे आउंग लेकर आउँगा व्यानाइ बिरियाने बिरियाने भी है अहां प्लीज थे मैं जूड़ डो बाइँअ थेडिनेगा ठ्म suitable वह यलो वाली दिखाना हाँ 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 वही जब जब कर प्लीज छोड़ जब उडिया नादाजी कितने का है पीस रुपे का ओके दो ले रहा हुआ अब वो भी देदो ना एक दरजन का ओक दो कितने के देनी है मेरे बेटी क्या हो गया क्या हो गया देदी तुमने जो कुछ भी खरिदने के लिए गा था न वो अनी लमानी के भी बसकी बात नहीं है मा देदी देखो न मैं सब कुछ लेकर आया हूँ तुमने मंगाय था ना अरे कहां चले गए देदी देदी पाप्पा पाप्पा उडिए पाप्पा पाप्पा ये क्या हो गया पाप्पा एप्पाइ पाप्पा पुछत्राइए पाप्पा क्या हो गया हुए बड़े, बड़े, बड़े. बड़े, बड़े, बड़े. आई आदव, तुमारे बारे में मैंने सब कुछ पड़ा. बहुत मेंनद करके उपर आयो. और उस तौफिक के भाई का सर काटके जेल गए थे. तुम्हारे प्रती लोगों के अंदर जो डर है उसके भलबूते पर अपने बड़े सामराजी को खड़ा किया है तुम्हें करोडों जमा किये पर कुछ घलत काम भी किये चलो जाने देते हैं पर अब से ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए अगर अब से तुम इज़द से बिजनस करोगे न तो तुम्हारे लिए और हमारे लिए और खास कर जंता के लिए सबके लिए अच्छा होगा कहानी तो आपने अच्छी सुनाई है लेकिन यहाँ पर नहीं गलियों में सुनाई है चार रुपे मिल जाएंगे मैं जानता हूँ तु सुनेगा नहीं ओके तुझे बताना मेरी जिम्मेदारी थी अब आगे तुमारे सारे अट्डे उड़ा दिये जाएंगे अच्छा है ना सर उड़ा दीजे ना दुरगंदा रहिए स्वास्त ठीक रहेगा कमिश्नर सर मैं जानता हूँ आप एक अच्छे शूटर हैं अपने लोगों को फील्ड में उतार दिया आपने वो कौन है मैं जानता ही नहीं हो ठीक मुस्तक आने दो तब देख लेंगे समझदार है चल ठीक है मैं भी देखता हूँ क्या दिखा कर भाग जाएगा क्यों सर मुझे उकसा रहे हैं क्या मेरी भी यह इच्छा है आपने तौफीक से शुरुबात किये बोस तक नहीं आएगा क्या और आना भी नहीं चाहिए यह इच्छा है मेरी आना चाहिए या नहीं आना चाहिए वो आज से तेरे हाथ में है पर एक बात कान खोल के सुन ले मैधान में उतरने वाला एक भ्यानक अगनी के कुंडी की तरह होता है उसके सामने जो भी आता है न वो राख बन जाता है इतना सबक काफी है सब्सक्राइब करने वाले बदमाश निकालो कि चुन चुन के बारो सबको बाड़ी को पोस्ट माटम के लिए भेज़ दो इस लड़की की फोटो आज पास के सारे फोली स्टेशन में भेज़ दो ये लड़की कौन है पहले आइडेंटिफाई करना होगा आज पास सुबू ढूंदो सब के सब चेक करो कोई भी सुबूत नहीं छूटना चाहिए सोशल में पार भी हर जगा पोस्ट कर दो किसी के पास कोई भी खबर हो तो वो सीधी हमारे पास आनी चाहिए मैं खुद इस केस को हैंडल करूँआ सो डोंट रिलेक्स निकालो, एक एक किक कुंडली बाहर निकालो छोटा बड़ा कोई भी को ना हो, किसी को किसी किमत पर माचोड़ना चाहिए किसी भी तर गे सब बोर्ट को ना हो और तालिस घंटे में सब को शूट कर देंगे जो लोग दो बार जेल जाकर बाहर आएं उन सब के लिस्ट मुझे दो सर, दो बार जेल जाकर बाहर आने वाला वो हजारून है सर आतो, छोड़ देंगे क्या, वो वहाँ मर्द और और अरत में अंतर देखे बिना सब को मार रहा है और हम देखते रहेंगे क्या, बोलो सबसे पहले लिस्ट मेरे सामने रखो फिर क्या करना, क्या नहीं, वो मैं अची तरह से जानता हूँ हम पब्लिक का प्रोडिक्शन दे पा रहेंगे, बोलो बाहर जाने में शर्माती है मुझे प्रेस को क्या जवाब देंगे हम पहले बोले इसलिए करा सर, मुझे मारने से क्राइम खत्म नहीं होगा मुझे मारने के बाद भी, मुझे जैसे ना चाने कितने और पैदा हो जाएंगे हलो, सर, ओर्डर सर शूट करके भेंग दो ओके क्राइम कभी नहीं मरता, क्राइम करने वालों को मार दिया जाता है इस बात का दुख मुझे अब और आए कि मैं इस जॉब में क्यों आया हूँ कोई भी काम करने के लिए और्डर्स की जुरूत पड़ती है कुछ भी करो तो पहले फोर्स जाती है दिमान लेकर बाहर आ जाते हैं और कवाओं को मार देते हैं और मर्डर करके आराम से घुमते हैं इनका कोई कुछ ने भी गाड सकता है ये देखकर मुझे घुस्सा आता है आपको याद है सर ठीक छे मैंने पहले हम कैसे मिले थे अगर परिवार का क्या करेंगा ये सोच अगर परिवार को जान से मार दूँगा मैं किसी को नहीं छोड़ूँगा किसी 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 आता है मरने के लिए 50 ml काफी नहीं है कम से कम 250 ml चाहिए उपर से इसे पी कर तो मरने वाले भी नहीं बलकि हास्पिटल पहुंच जाओगे अगर तुमने मरने की सोच ही ली है तो जाकर 250 ml लेकर आओ मेरी महत आपको मजाग लग रही है क्या क्यों ऐसा नहीं है क्या फिर मरने से समस्यों का हल भी नहीं मिलता ये सब चीक चीक के कह रहे है माक्स कमाए तो सुईसाइट माने डांटा तो सुईसाइट लव में फेल हुए तो सुईसाइट किसी ने दोका दे दिया तो सुईसाइट और बिजनस में लॉस वा तो सुईसाइड और तो और फेस्बुक में पोस्ट पर अगर लाइक कम आई तो ऐसे सिली रिजन के लिए भी सुईसाइड कर लेते हैं लोगबाद और तुम भी सुईसाइड करने की सोच रहे हो ना तुम पर भरोसा करने वाले माता-पिता के बारे में सोचो जरा आज अपने माबाप के बारे में सोच रहा हूँ इसलिए तो मरने जा रहा हूँ ना यह बताओ हुआ क्या है मैरे परिवार को बरबात कर दिया सर किसने किया यह भी नहीं जानता वही और नहीं इस सिटी में बिना डरे और रेप करने वाले वो लोग कौने पता है वो सब तौफीक खान के गैंग वाले हैं इतना सब पता होने के बावजूद भी यह पुलिस वाले लोग क्या कर रहे हैं सर वो चाह कितने भी शातिरों मैं उनसे ज़्यादा बड़ा शातिर हूँ मैं इस सिटी का कमिशनर हूँ तो आप ये सब जानने के बाद भी शान्त हैं आप सब को मार क्यों नहीं देते हैं सर सुनो मिस्टर कानून ने मुझे थोड़ी लिमिट में रखा है एक पुलिस ओफिसर के तौट पर मैं उन्हें अरस्ट करके रिमांड में ले सकता हूँ उसके बाद क्या हो अहां तुम्हारे साथ जो अन्याय हुआ है वो सच में बहुत बुरा है जैसा मैं कहूं ऐसा करोगे अगर करोगे तो तुम पर जो अन्याय हुआ है न उसका बदला ले पाओगे बताईये सर क्या करना होगा अगर आप मेरा साथ देते हो तो मैं कुछ भी करूंगा उस दौफीक खान की गैंग में एक गांजा बैच है ये लोग ज़्यादातर रेप केस में इन्वाल्व होते हैं उन्में से कुछ को मैं पांच महने के लिए अंदर डाल देता हूं तब तक तुम उस दौफीक खान की गैंग में घुसकर उसके और शंकर यादव की बीच जो जगणे उसको और उकसा देना शंकर यादव से संबंधित सारी इंफॉर्मेशन मैं तुमें देता हूं वो तुम उसको दे देना उसका भरोसा हासिल करो और उसकी गैंग में अपनी जगय बनाओ मेरी इतने साल की सर्विस में पहली बार मैं कानूं को बाहर से चला रहा हूं सीधी उंगली से घी नहीं निकलता है कुछ भी कहो लेकिन मुझे तो एक चीज चाहिए सिधी की शानती और पूरी तरह की सुरक्षा मेरी लाइफ भी आप की तरह थी और मैं सोचता था कि मैं क्यों जिन्दा हूँ उस दिन आपने मुझे मरने से बचा लिया आज मैं जो कुछ भी हूँ वो सब आपकी वज़े से मेरे परिवार जैसा अन्याए किसी और परिवार के साथ नहीं होना चाहिए बस मुझे वो लिस्ट दे दीजिए सर मैं किसी को भी नहीं छोड़ूँगा बिना दया किये उन 11 लोगों को मार दूँगा ऐसे काम करने के लिए आपके डिपार्टमेंट ने आपको रुका है लेकिन मुझे किसी तरह की रुकावट नहीं है एक मर्डर करो या सौ मर्डर करो सजा तो एक ही होगी या आपने ही कहा था ना सर ऐसे कमीनों को मार देना ही चाहिए सर एक बार वोलेश दे दिजिए मैं उन्हें खतम कर दूगा सर दे दूगा पर इंस सब में अगर तुम्हें कुछ हो गया तो क्या होगा इससे पहले तुम्हारा कोई नहीं था सब मारे गए पर अब तुम पर भरोसा करने वाली एक लड़की है बस इसलिए थोड़ा डर लग रहा है अब तक आपने मुझे पूरी तरह समझा ही नहीं है मेरा और दिप्ति का प्यार होम मिनिस्टर को देखा नहीं जा रहा है ये सब उसी का किया कराया है होम मिनिस्टर और उस लड़की का क्या कनेक्शन है है सर वो कैसा लिंक है है होम मिनिस्टर का एक पीए है और उसका सारा ILLEGAL काम वो जानता है उसकी weakness वो लड़की है तो ब्लakने काहा उससे प्यार करो तो वो भी पकड़ा जाएगा और इसकी कर्टुदे भी बाहर आएंगी भोश यार रहना वो ताफिक तुम पर कब हमला करेगा कुछ कहने ही सकते हैं उसे मैं चांस ही नहीं दूँगा सर इस समय पे अपने इगो को साइड में रख दो एक साल में एलेक्षन आ रहा है हम सबको अलर्ट रहना होगा अगर मैं चीता तो तुम सबका बला होगा पता है मिनिस्टर साब तुम जैसे नेता हम जैसे गुंडो का हमेशा इस्तिमाल करते हैं और हमेशा सेफ रहते हैं हम अच्छे से जानते हैं यह तुम कैसी बाते कर रहे हो ए तौफिक बाई, क्या बात है आज कल, तुम्हारे गैंग में बहुत सारे लोग मर रहे हैं, ऐसा क्या हो रहा है? वो पुराना सेटिलमेंट है सर, छोड़ दीजे, नया बताइए क्या करना है? मुझे लोगों के दिल में डर पैदा करना है, या उनको साफ करना है, या फिर मुझे उनके बैलिट बॉक्स को बदलना है, बताइए क्या करना है? अरे वो पूराना स्टाइल है अभी सब अपडेटेड हो गए रियक्ट्राणिक वोटिंग सिस्टम सब नई टेकनलोजी है तौफिक भाई एलेक्शन वाले दिन तुम्हें अपने एरिया में लफडा करवाना है कम से कम पांच लोग पांच लोग मरने चाहिए शंकर भाई तुम्हें अपने एरिया में धर्म के नाम पे दंगा करवाना है शौप, रेल, बस सब कुछ जलाना होगा लोगों को पता चलना चाहिए कि ये सब कुछ मैं कर रहा हूँ पुलिस वालों के पास भी इनफोर्मेशन होनी चाहिए इस डर के कारण लोग आपकी पार्टी को वोट करेंगे और एक हपते बाद पुलिस वाले हमें चेल में डाल देंगे आपको तो एक अच्छा पद मिल जाएगा एसी रूम में रहेंगे सिक्यूरिटी रहेगी अच्छी कमाई होगे वगरा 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 क्या प्लानिंग है सर आपकी मैंने करूँगा मैंने करूँगा सर सर यह कैसा लग रहा है शादी मेरी और सुहाग राद आप करेंगे यादा मेरी अपनी एक पॉलिसी है मेरे आगन में लगा पेड सिर्फ शुद्ध हवा दे ये काफी नहीं है मुझे हवा भी चाहिए और फल भी चाहिए और पेड के सूखने के बाद उसकी लकडी भी मुझे चाहिए लगता है तू समझ गया है बहुत ओशियार है तू सेर, फोन कौन है? हलो हो ओके, हो गया तुम्हारे तालाब का पानी कोई और लेके जा रहा है वो जो भी है उसे शिकार कैसे करना है पता है पानी जैसे जैसे कम होगा मच्छियां बाहर आ जाएंगी आप प्रभू की लिए अपने आत्मियों को कोई मार रहा है आप कहा पर हो भाई तौफिक भाई अपने लोगों को कोई मार रहा है भाई शूट कर रहा है आप कहा हो भाई आप दूपीनगे शुटiked klokokok आप ईहाहाट एजले कंड़ जोures रहाया है सम्ट। Claudiaлекला झाल शुट है से ऑजले लोगों के शुटे कम के पाने जले खेसे कोईर मैंस झाले गया ओई लुजत पाफ़े झाया हुआ cambाई जुजत नुजत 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 वियों हुआ हिसाब बैलेंस सब निपड़ गया ना तुम्हारी गैंग में कोई जिन्दा बचा क्या यह सब ऊपर चले गया और हां तौफीक तेरा हिसाब क्या है मैंने जो हिसाब किया था उसके हिसाब से तो हिसाब बराबर हो गया भाई अब मैं नहीं करूँगा जो भी मेरे आदमियों को मार रहा है वो कोई मामूल इंसान नहीं है उसका जिगर उसकी आखें और उसका मन और उसकी बाड़ी एक उबलता हुआ कर्म लावा है लावा अगर उसके सामने गए तो बस्त में हो जाएंगे हम लोग वालती समझ के मैं तो पीछे हट रहा हूँ भाई मैं तो ड्रॉप हो रहा हूँ भाई अरे ओ तौफिक मैं इन मैंसे किसी को नहीं छोड़ूँगा इस यादब उसको और सब को मार डालूँगा मिनिस्टर सहाब मुझे आपका सपोर्ट चाहिए मैं उन सब को खातम करके ही वापस आऊँगा हम जीतते हैं तो इन जैसे गुंडों के कारण हमारे लिए ये लोग सोने का अंडा देने वाली मुर्गी है हर तरब से हमारा इफादा है आम क्याम गुठलियों के दाम लेकिन ये बता ये यादब अचानक से कैसे बदल गया सर उसका इस धर्ती से अब जाने का समय आ चुका है तुझे ऐसा लगता है क्या हाँ सर क्या का हाँ सर गुंडा घर्दी के चकरवीव में आदमे घुश तो सकता है पर निकल नहीं सकता क्योंकि वो सिंगल वे जो है उपर जाना है ना सर तु बहुत समस्दार हो गया है पहले एलक्शन फंड के लिए सब लोगों को फोन करके लाइन पे ले हलो अच्छे से बात करना हलो स्वीटी इतने दिन हो गए सिर्फ फोन पर ही बात करोगे क्या बस कहते ही रहते हो मिलते तो हो नहीं कभी आज तो कम से कम पार्क में आकर मिल सकते हो ना आज आओ ना स्वीटी बेबी पार्क में जाकर एंज्वाए करने की उमर तुभारी है उसी पार्क में वाच्च मैन की नौकरी करने की उम्र है मेरी वैसे भी अगर पार्क में हम दोनों जाएंगे तो आस पास के लफंगे जिस नजर से देखेंगे उसे मैं सह नहीं पाऊंगा उस नजर का मतलब तुम्हें शायद पता नहीं होगा पर मुझे क्लियली पता है बहुत बुरा लगता है फिर तुम ही बताओ स्वीटी क्या करेंगे मेरा तो बहुत कुछ करने का मन है लेकिन क्या करूँ मेरी गोद में सर रख कर रिलाक्स हो जाना अरे यार तुम्हारी बाते सुनकर मेरे दिल में बहुत कुछ हो रहा है इस मिनिस्टर को तो मैं बात में देखूंगा पहले तुम्हारे पास आऊंगा समझ गई ना भले ही धर्ती उलट-पुलट क्यों ना हो जाए मैं तुम्हारी गोद में सूंगा वाट्सेप पर लोकेशन सेंड कर रही हो आज आना स्वीटी प्रूमान्टिक होना काफी है ना या फिर और चाहिए सर, मिनिस्टर जी की फ्लैट टिकट कन्फर्म हो गई है सर, एक बार आप चेक कर लिजे सर तुम जाओ, मैं बात में बात करता हूँ, जाओ, जाओ हाई बेबी आज हो मिनिस्टर जी इलेक्शन में जीतने के लिए कुछ आफर्स बताएंगे इसलिए आप सब लोग ध्यान से सुनिएगा, इस बार जीतने के लिए आप सबको भारी पैकेश दे रहे हैं सर, आगे क्या करना है आप ही बताईए दुकाने बंद करवादो, बसों को जला डालो, जरूरत बड़े तो लोगों को भी माट डालो बस एक ही टारगेट है, वो है मेरी जीत बस जलाओगे तो एक लाग, पाइक जलाओगे तो दस हजार दुकानों पे पत्थर फेकों के तो हर पत्थर के दो हजार अपने सारे लोगों को पता दो, सब कुछ चुपचाप हो जाना चाहिए यहाँ बस एक ही टारगेट है, और वो है हमारी जीत और आफर भी है, बदन पे केरोसीन डालने वाले को पचास हजार दूगा पुलिस वालों पे पत्थर फेकने वालों को चार हजार दूगा ऐसा लगना चाहिए कि ओपोजीशन ने किया है, हमें सेफ गेम खेलना है बस जीतना ही हमारा टारगेट है सर, 15,000 यूथ मेरे साथ हैं, वो कांट्रेक्ट मुझे दे दिजे सर थोड़ा एडवांस दे दिजे, अगर आपको प्रूफ चाहिए तो मीडिया वालों को दिखाऊंगा सर उसके बाद बचा हुआ बैलेंस दिलवा दिजे सर हमारे पास 30,000 लोग हैं अलग अलग ग्रूप में जाकर पलतकार करेंगे, मडर करेंगे और चलखानी करेंगे तुम्हारे पास गुंडों के लावा है कौन? कौन है आप? और आप अंदर कैसे आगए? ओ, आप हैं? जब पहली बार पार्क पे देखा था, तब आपके बाल बड़े थे उस दिन कौन सा विक पहन कर आया था? हे हे, तुमने ठीक से देखा रही, यही थे, उस दिन हवा से खड़े हो गए होंगे, अभी यह सोए हुए है पारोयरररर उस तूरोयररर उस देकाँ है ऋखे दो, एनरजी ट्रिंक लेकार आती हो हाहे हम Raspberry बानप लू छो न खो बानप लू छो जो हुआ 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 है इतने देर में बदल गई क्या पलंग पर बांद कर मारोगी यह सोचा था लेकिन कुरसी पर भांद करके हुआ लेकिन कुर्सी में मार रही हो अब समझ में आ गया प्यार ने मुझे धोका दे दिया लेला मजनू देवदास पारवती आरजेडी श्रीदेवी की तरह अब मैं भी क्योंकि ये प्यार नहीं है हवस है एय मिनिस्टर के सारे इल्लीगल काम तू अच्छे से जानता है इज़त से बता दे अरे तो मारने की जरुवत क्या है पहले ही थपड़ से मुझे तारे नजर आ रहे हैं अब और मार नहीं खा सकता मैं उन्होंने जितने घलत काम किये हैं व के लिए मैं अपने पास रख कर घूम रहा हूं वो तुम्हारे इस तरह काम आएगा मुझे क्या पता था मुझे छोड़ दोगे तो मैं हॉस्पिटल में भरती हो जाओंगा होम मिनिस्टर के जेल जाने के पाद ही दू बहार आएगा कम से कम पानी तो दे दो यार अरे सिग्रेट बीडी कुछ तो दे दो मेरा पूरा मूँ सुक्रा यार अरे बिर्यानी के चकर में दाल भी गई अब क्या करो अरे मैं इतने सानों से राजनीती में हूँ और तुम सिखाओगे मुझे अच्छा वो सब छोड़ो सारे पैसो को जमा करके पांच साल के बाद हम सब बाट लेंगे ठीक है ना कुछ लोगों को दोगे तो बाकी लोगों का क्या होगा अभी इलेक्शन खत्म होने के बाद जीतने वाले नेता का फोटो लगा कर हम धंदा नहीं करेंगे वो सब छोटे मोटे काम है इससे किसका भला होगा अच्छ चोटे मोटे वो कोई कंपनी खोलेगा और लोगों का पैसा हड़ाप लेगा तो हम क्यों न करें कि उसे लेकर आते हैं और उसे धमका कर पैसा हड़ाप लेते हैं रेप करने वालों को, मर्डर करने वालों को इस तरह ओफिस में बिठा कर, इस तरह सेटलमेंट करके पैसे लेते हैं क्या? यह सब तो आम बात है जीतने के बाद हमारी फोटो रखके इस मिनिश्टर को जानता हूँ उस मिनिश्टर को जानता हूँ बोल करके पैसा नहीं कमाते हैं क्या पहले मैंने जो कहा वो शुरू करो अब कुछ में स्टार्ट नहीं होगा सब कुछ बंद होगा बंद करना है इन सब में इस बार डिपार्टमेंट का भी हाथ है क्या सबूत की जरूरत होगी न सर सारे सुबूत कोर्ट में सब्मिट कर दी है अरेस्ट वरेंट के साथ है हूँ मैं चलो इस्जट से आओगे आतकड़ी पहना हो ये सब बताने वाले मिताब बच्चन को मेरा तौफिक खान नहीं छोड़ेगा सर उस होम मिनिस्टर से रिलेटेड सारा डेटा इस फोन में है उस पीए को दो खीच कर लगा है तो उसने सब उगल दिया आपने जो काम मुझे स्वापा था वो आदे घंटे में खतम कर दूँगा उसे सजा आपको ही दिलानी होगी सर अकेले बिलकुल भी मत जाना वैसे भी हमने होम मिनिस्टर को आरेस्ट कर लिया है उस गैंग के सारे लोगों को हम सजा दिलाने के कोशिश करेंगे तो तुम बिलकुल भी रिस्क मत लेगा इसी समय की मैं रहा देख रहा तो और आप मना क्यों कर रहे हो सर एक-एक को नाम से बुला बुला कर मारूंगा सर देखो प्लीज तुम मच जाओ मैं तुम्हारे बिना नहीं जी पाऊंगी सर एक-एक को नाम से बुला बुला के मारूंगा प्लीज हमारे बारे में भी सोचो ना मैं जरूर लोटूंगा और हमारे सारे सपने भी सच होंगे तुम्हारी कसम ए भावी का ध्यान रखना भाई मैं भी जाओंगा भाई तुम्हेरी फिकर बिल्कुल भी मत करना क्योंकि गल्ती से भी अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं बिल्कुल सह नहीं पाऊंगा जाने दो बेहन इनका जनम गुंडों को मारने के लिए हुआ है मैं तुम्हें नहीं जाने दूगी बस समझ लो इसी दिन की में बहुत दिनों से रहा देख रहा था अमिताब बच्चन तुर्गा मा की कसम सब बंद कर दिया मैंने मेरे आदमी उसके गैंग में नजर आए तो मार देना ए तौफेक सुन तो तो गया ने क्या है आखिर तु मुझे ढूंडते हुए आ ही गया। आज मैं तुझे मिट्टी में मिला दूंगा। अलोह! हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 आहाँ को अप्रैनुशं पे जुभ सिलनें ताराग जे को अपतना में अपतना त inh अए अए ओड़ अफ नवा इा रिप प्रुण है अर्अंग अरप अर्फ अर्व है अर्व कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल